हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका मेरे चैनल रोमांस विद मार्केट में। दोस्तों देखिए आज मार्केट में क्या हुआ, एक gap down opening हुई थी और सेम टाइम गैप को फिल कर दिया, लेकिन जहां से कल मार्केट क्लोज हुआ था वहां से मार्केट क्रॉस नहीं कर पाया और वो लेवल एक बहुत ही इम्पोर्टेंट लेवल था। आप यहाँ पे देख सकते हैं सत्रह सात सौ, तो मार्केट सत्रह सात सौ के लेवल को क्रॉस नहीं कर पाया और यहाँ से एक दोबारा से फॉल आया और मार्केट सत्रह छः सौ के नीचे सत्रह पाँच सौ साठ के आसपास तक ड्रॉप हुआ। उसके बाद यहाँ पे सत्रह पाँच सौ पचास का एक सपोर्ट था, वहाँ से मार्केट ने दोबारा से सत्रह सात सौ की तरफ गया और वहाँ फिर से उसे रेजिस्टेंस लिया और नीचे आया। साथ में क्या था, आप अगर देखेंगे मार्केट ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया और लगभग वहीं पे जहाँ से स्टार्टिंग हुई थी वहीं पर क्लोजिंग हुई है। इसका मतलब क्या हुआ आप समझ सकते हैं। आज एक्सपायरी डे था, प्रीमियम को रखना था सेफ, तो मार्केट को उसी जगह एक्सपायर किया गया जहां से स्टार्ट हुआ था। मार्केट ऊपर नीचे हुआ, लेकिन मार्केट लास्ट में जो हमारा मैक्स पेन था वहां पर ही एक्सपायरी आई मार्केट की। तो हम देखेंगे इंट्राडे में अगर हम पीसीआर डेटा को चेक करते, पीसीआर डिफेंस को चेक करते, तो क्या हमारा पैटर्न सेम पैटर्न बनता, क्या उस डेटा से हम आज ट्रेड ले सकते थे या नहीं, इस चीज़ को भी हम देखेंगे। उसके लिए हम एक्सेल सीट पे चलते हैं। यहाँ पे आप एक्सेल सीट में देखिए, ये हमारा पीसीआर डिफेंस का चार्ट है। आज थोड़ा डाटा 10 बजे से डेटा है, तो यहाँ पे देखिए 10 बजे डेटा नीचे की तरफ फॉल होने लगा था। तो हम चार्ट में देखेंगे 10 बजे के हमारा बीएस मोमेंटम था और यहाँ पे देखिए लगभग बारह पचास, बारह उनसठ इस लेवल को आप देख सकते हैं कि बारह पचास लिखा है यहाँ पे। बारह पचास के बाद मार्केट ऊपर की तरफ गया था। तो इस चीज़ को हम चार्ट पे चेक करेंगे। ये पीसीआर डिफेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, इस चीज़ को हम चार्ट पर भी देखेंगे। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये नौ पचपन की कैंडल है और ये हमारी दस बजे की कैंडल है। हमारा पीसीआर डिफेंस दस बजे चेंज हुआ था नेगेटिव की तरफ और मार्केट ने बहुत ही अच्छा एक मोमेंटम दिया था। तो एक एंट्री हमें यहाँ पर मिल रही थी इस लेवल पे सत्रह सात सौ का हमारा ऑलरेडी रेजिस्टेंस था जो हमें पता था। साथ में हमारा पीसीआर डिफरेंस ने सपोर्ट किया, दो हमें हमारे डायरेक्शन में हमें दो सिग्नल मिल गए, तो हमें एंट्री लेनी थी और यहाँ पे हमें बहुत ही अच्छा प्रॉफिट बुक करना था। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट सिग्नल था एक बजे, एक बजे कैंडल यहाँ पे है, आप देख सकते हैं। आपने ये प्रॉफिट बुक कर लिया। जैसे ही आपका पीसीआर डिफरेंस चेंज हुआ आपको यहाँ अपना ये वाला प्रॉफिट बुक कर लेना था और नेक्स्ट पोजीशन भी बना सकते थे विद स्मॉल स्टॉप लॉस।
नेक्स्ट हमारा दोबारा सा पीसीआर चेंज होता चला गया था, यहाँ पे पुट पुट राइटिंग ज़्यादा हुई थी और मार्केट दोबारा से सत्रह सात सौ तक गया। तो आज हमारे पास दो बहुत ही अच्छी एंट्री का मौका मिला था क्योंकि मार्केट ने एक एन बनाया है। आप देख सकते हैं मार्केट ने एक एन टाइप का पैटर्न बनाया था। तो एक हमें यहाँ पे पोजीशन मिली थी मॉर्निंग में ही दस बजे, एक हमें एक बजे दोपहर में पोजीशन मिली थी। इन पोजीशन को राइड करके आप अच्छा ऑप्शन बाइंग में यहाँ पे पुट बाई करके, यहाँ पर कॉल बाई करके दोनों तरफ से पैसा बना सकते थे। अच्छा ट्रेंडी यहाँ पर मार्केट मिला था। अगर हम कल के बारे में बात करेंगे तो कल के लिए देखिए मार्केट जहाँ स्टार्ट हुआ लगभग वहीं पे क्लोज हुआ। तो जो ये दो लेवल जो मैंने आपको बता रखे थे सत्रह सात सौ से लेके सत्रह छः सौ साठ तक का ये लेवल जो अभी हमारा एक रेजिस्टेंस बन चुका है यहाँ पर। अब नीच, नीचे की तरफ सत्रह पाँच सौ का लेवल, ये लेवल हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो चुके हैं। जब तक इन लेवल्स को मार्केट क्रॉस नहीं करेगा तब तक हम कोई पोजीशन नहीं बनाएंगे। बीच में हमें स्कैल्पिंग करनी है और इस स्कैल्पिंग के लिए मैंने आपको कल भी बताया था। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, एक बार हम दोबारा अपनी एक्सेल सीट पे चलेंगे, वहाँ देखेंगे हमारा ओ आई चेंज कहाँ पे सबसे ज़्यादा हो रखा है। तो ऑलरेडी मैं यहाँ पे एनालिसिस में देखिए मैंने यहाँ पे एक्सपायरी डेट चेंज कर दिया। आज हमारा एक्सपायरी था तो नेक्स्ट एक्सपायरी हमने सेट कर ली है। नेक्स्ट एक्सपायरी हमारी मंथली एक्सपायरी है। तो नेक्स्ट एक्सपायरी में सबसे ज़्यादा ओ आई कहाँ पर है वो हम देखेंगे कॉल और पुट की। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग हो रखी है अठारह हज़ार पे और सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग हो रखी है सत्रह पाँच सौ पे, और मार्केट नियर है सत्रह पाँच सौ के, तो अभी सत्रह छः सौ पचास के आसपास चल रहा है। तो मार्केट सत्रह पाँच सौ के नियर है। अगर मार्केट नीचे की तरफ जाता है और सत्रह पाँच सौ की ओ आई में कोई गिरावट नहीं आती है, बल्कि सत्रह पाँच सौ पर पुट की ओ आई बिल्ड होती है, तो यहाँ पर सत्रह पाँच सौ के पास आने पर आप कॉल बाई कर सकते हैं। ये हमारा एक सपोर्ट काम करेगा अच्छा सा। सेम सिचुएशन, और अगर मार्केट अठारह हज़ार तक पहुंच जाता है और अठारह हज़ार पे जो ओ आई है उनमें पैनिक नहीं होता है, तब तक आप जैसे ही वहाँ से एक रिवर्सल की उम्मीद कर सकते हैं और मार्केट रिवर्स हो सकता है। लेकिन अठारह हज़ार तक जाने के लिए सबसे पहले हमारे पास भी रुकावट है सत्रह सात सौ की, जो कि आज हमने देखी है। तो दोबारा से हम चार्ट पे चलेंगे, देखेंगे कि क्या क्या हो सकता है। अभी देखिए यहाँ पे देखिए आप, स्ट्रॉन्ग बेरिश था आज के दिन में, पोजीशन भी अभी स्ट्रॉन्ग बेरिश है डेटा। तो हम दोबारा से चलते हैं अपना चार्ट पे और वहाँ देखेंगे कि कल हमें क्या करना है। जैसा कि मैंने आपको बताया, एक हमारा यहाँ पे लेवल सत्रह आठ सौ का बना हुआ है, तो अभी ऊपर के लिए थोड़ा सा क्रूशियल मूवमेंट है, रिवर्सल्स आ सकते हैं। जैसे जब तक मार्केट अभी साइडवेज अगर रहेगा तो यहाँ इस जोन में रहेगा। एक और चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर हम ग्लोबल मार्केट देखेंगे तो एस जी एक्स निफ्टी आज निगेटिव है, पॉइंट फोर सिक्स परसेंट, अस्सी पॉइंट नीचे चल रहा है। तो हमारा व्यू कल भी मार्केट नीचे की तरफ है। लास्ट ट्रेड जो हुई है सत्रह पाँच सौ अट्ठावन, तो हमारा भी कल सत्रह पाँच सौ का सपोर्ट का काम करेगा। तो अगर मार्केट नीचे आता है सत्रह पाँच सौ के आसपास और सत्रह पाँच सौ की पी में गिरावट नहीं आती बल्कि इंक्रीजमेंट होता है, तब आप एक कॉल बाई करेंगे सत्रह पाँच सौ से रिवर्सल के लिए सपोर्ट का काम करेगा। ग्लोबल मार्केट देखें तो ग्लोबल मार्केट भी हमारा बियरिश है, तो हम क्या करेंगे, कल बियरिश मोमेंटम लेके चलेंगे। लेकिन बियरिश मोमेंटम होने के बाद gap down अगर हुआ तो सत्रह पाँच सौ के ऊपर रहता है तो हम एक बुलिश कॉल बाई करके पैसा प्रॉफिट अपना कमाएंगे। ग्लोबल मार्केट ये लाइव अभी चल रहे हैं, सारे मार्केट अभी हमारे निगेटिव में खुले हुए हैं। ओके, तो दोबारा से हम चार्ट देखेंगे और समझेंगे हमारी सिचुएशन क्या है, हमें कैसे कल ट्रेड लेनी है। तो जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे ये सत्रह पाँच सौ का लेवल है, यहाँ पे मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर देता हूँ आपके लिए। तो अगर मार्केट कल gap down होता है, जैसा कि हमें दिख रहा है gap down होने के चांसेस हैं, तो इस लेवल के आसपास रहता है तो यहाँ से एक हमें रिवर्सल देखने को मिल सकता है, मार्केट दोबारा से यहीं तक आ सकता है। अगर market gap down होता है तो साथ ऑब्जर्व क्या करना है आपको, सत्रह पाँच सौ की पी पर ओ आई को भी चेक करते रहना है। ओके, तो अगर सत्रह पाँच सौ के लोग पैनिक नहीं होते हैं तो मार्केट यहाँ से रिवर्स लेके ऊपर जा सकता है, क्योंकि अभी भी हमारा निगेटिव है, लेकिन gap down के साथ हमारा मार्केट बुलिश हो सकता है। अगर हमारा market gap down नहीं होता, इसी जोन में खुलता है, तो ये ऑलरेडी आप देख सकते हैं इस जोन में मार्केट बहुत ही ज़्यादा ट्रेवल किया है। तो जब इस लेवल को क्रॉस करेगा तो हमें कोई एंट्री नहीं है, क्योंकि यहाँ पे दोबारा से हमारा एक रेजिस्टेंस है, उसके ऊपर भी हमारा रेजिस्टेंस है। तो ऊपर की तरफ एंट्री ना लें। अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आप रिवर्सल के लिए तैयार रहें कि कभी भी रिवर्सल आ सकता है। साथ में अगर कोई भी ऐसी चीज़ होती है जैसे कि पीसीआर डिफरेंस को भी साथ में आप अगर ऑब्जर्व करेंगे तो आप अगर ऊपर की तरफ कोई अच्छा मोमेंटम आएगा उसे कैच कर सकते हैं। एज पर नाउ हमारे जो कॉल आई है राइटिंग है सत्रह आठ सौ पर भी है, सत्रह सात सौ पर भी है, सत्रह आठ सत्तर का भी टेक्निकल रेजिस्टेंस बना हुआ है। तो ऊपर की तरफ हमारे पास रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, नीचे की तरफ हमारे सपोर्ट कम है। मेजर सपोर्ट हमारा सत्रह पाँच सौ को ही है। तो अगर सत्रह पाँच सौ टूट जाता है और सत्रह पाँच सौ की पी सत्रह पाँच सौ पी की ओ आई भी डिक्रीज होती है, तब आपको पुट बाई करनी है, नहीं तो सत्रह पाँच सौ का सपोर्ट लेने पर आपको कॉल बाई करनी है। जो मैंने आपको लास्ट में बताया है उसे ध्यान में समझना, जो मैंने ओ आई डिक्रीज और ओ आई इंक्रीज के साथ रीजन रिलेट किया है उस चीज़ को ऑब्जर्व करना और अपने ट्रेडिंग में इन्वॉल्व करना, आप ऑप्शन बाइंग में अच्छा पैसा कमाएंगे। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो और हमारे लेवल्स आपके डेली intraday trading में काम आ रहे हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching, thank you for your support, thank you.